भगवान की जो सेवा है जो वैश्णवों का प्रान सर्वस्व है जीवन सर्वस्व है इतना अधिक सेवा में प्रेम है कि उसमें भगवान की भी भागीदारी सहिं नहीं करते हैं आप सेवा लीजी आपका इतना ही अधिकार है सेवा संपती हमारी है आप ये अधर्म अन्याय क्यों कर रहे हमारी संपती को छीन क्यों है एक दक्षण की एक घटना है दक्षण में स्री अनंताचारी नाम के एक महापुरूस थे उनकी लकुट आज भी रखी है तिरुपती बालाजी में जब भीतर प्रवेश करते दर्शन के लिए तो मुख्य द्वार पर आज भी लकुट रखी है जिस लकुट से उन्होंने ठाकुर जी को धमकाया था बालाजी को धमकाया था वो आज भी लकुट रखी है श्री बालाजी वहाँ विराजमान उसकाल की बात है जब बहुत लोगों का आवागमन नहीं था तो भगवत कहिंकर ये परायन ग्रहस्थ वैश्णव अनन्ताचारे स्वामी श्री वंकटाद्री यात्रा करने पधारे भगवान का दर्शन किया भगवान के प्रत्यून का वाद से लिभावता तो विबड़े व्याकुल हो गए कि यहाँ पहाड है और गर्मी के समय ठाकुर जी को बहुत व्याकुलता होती होगी ग्रीश मसे कैसे ठाकुर जी को सीतलता मिले तो उनके मन में विचार आया कि अभी तो गर्मी का समय है यदि एक सरोबर भगवान के लिए बन जाए पुशकरणी बन जाए तो बर्शाकाल आने पर उसमें परियाप्त जल हो जाएगा पहाड का सुध जल हो जाएगा और उस जल से भगवान को जब इक्षा होगी तो जल भिहार भी करेंगे नौका भिहार भी करेंगे और नहीं तो कुछ नहीं तो भगवान के मंदिर के परिशर में ही पुष्करणी होगी तो उसकी शीतल तातो भगवान को प्राप्त होगी इस भाव से उन्होंने अपनी ग्रहणी को आज्यादी जो की आसन्नप प्रसवा थी मैंने गर्वणी थी और प्रसव काल निकट था उन्होंने का देवी देखो भगवान के लिए पुष्करणी का निर्मान करना है सरुवर का निर्मान करना है तुम हमारा सहयोग करो ठीक है तो मैं कुदाल चलाता हूं मिट्टी खोदता हूं और तुम उसको फैंके दूर आओ ठीक है तो वो जैसे खोद करके डलिया मिट्टी से भरते और उनकी ग्रहनी गरभनी थी आसना प्रसवाती भार कैसे उठे लेकिन पती आ गया तो सिर पे रख करके लेके जाती थी और वो जब तक खोद नहीं पाते तब तक वो परात को डलिया को रिक्त करके चली आती तो उन्होंने कहा कि देवी ये पहाड की मिटी बड़ी कतोर है पत्थर है यहाँ मैं बहुत स्रम पूर्वा के इसको खोद रहा हूं मैं खोद नहीं पाता हूं तुम उसके पहले परात रिक्त करके खाली करके चली आती हो तो कहां फैक के आती हो हमने जो स्थान निश्चित किया वहाँ डालके नहीं आ रही हो क्या नहीं नहीं वहाँ से भी आगे मैं पहुंचाती हूँ पर मैं नहीं पहुंचाती हूँ कौन बोले मैं दो पग चलती हूँ तब तक एक चार भुजा वाला सावला बालक आता है और मेरे मस्तक से डलिया उठा के भाग जाता है दोड के जाता है मिट्टी खाली करके खाली डलिया हमको दे जा मुझे चलने का अस्रम नहीं करना पड़ता है मुझे भार उठाने का अस्रम भी नहीं करना पड़ता है अब सूर्यास्त होने वाला था दिन भार ठक गए थे उन्होंने कहा ही यहां तो हमारे तुम्हारे एत्रक्त कोई मनुष्य दिखाई ही नहीं पड़ रहा है यहां कौन आ जाता है देखें उन्होंने देखा ठाकुर जी बाला जी है तो लकुट उठाया अपना ले खबरदार यह संपत्ती हमारी है इस पर डकेती मड़ डालो हां मंदर में बैठकर सेवा लो आपकी पुष्करने के लिए हमको जितने जन्म लेने पड़ने पर हम खोद के तयार करेंगे आप हमारी संपत्ती को क्यों चीन रहे हो ठाकुर्जी भले हम से सहन नहीं होता है अब होगा सहन ठाकुर्जी भागे डर के मारी मंदर में और वहां के राजा को भगवान ने स्वपना देश किया कि मेरे बहुत प्रियभगते हैं अनंताचारे स्वामी आप पुसकरनी तैयार करो तो एक ही सुर्योदय सुर्यास्त में वो पुसकरनी तैयार हो हजारों वैश्नव लग गया राजा स्वयम लग गया और एक ही सुर्योदय से सुर्यास्त में भगवान की पुसकरनी तैयार हो आज भी पुसकरनी सेवाही की रिध्धी ही ये राखी बहु जो रिके वैश्नों की संपत्ती तो सेवाही है शवरी जी के चरित्र में भक्तमाल के टीकाकार प्रियादाशी ने लिखा है निशी कौन चोर आयो है मतंगम रिशी को ये बात समझ में आई कि ये हमारी सेवा की चोरी कौन कर रहा है और उनको ने देखा कि एक भील नहीं ये कारी कर रही है वो समझ गए ये कोई सामानियाँ नहीं है अरधरात्री के समय उठकर ये कारी करती है उनको हुई और प्रसनताप भगवान की उपासना का मार्ग मतंग रिश्टी ने उसे बताया अम्रीश महराज की छोटी रानी वो उनकी सेवा की चोरी करती का देवी तुम हमारी सेवा की चोरी क्यों करती हो तुम्हारा इतना भाव है तुम अपने माथे सेवा विराजमान क्यों नहीं कर लिती हूँ तो आग्या हो गई पती ही गुरू है आग्या हो गई तो छोटी रानी ने मदन मोहंजी को अपने कुझे में विराजमान कर लिया वैश्णव की संपत्ती भगवान की सेवा है ये बात बिलकुल सत्य है भगवान की सेवा संपत्ती है पर भईया सेवा की पात्रता भी इस देह में होनी चाहिए इसलिए शवचाचार आवश्यक सुद्धी और विधिवत श्नान करना जल और मृति का आधी का उपयोग करना अफिर भगवान की अपरस में सेवा करना भगवान की अपरस में रसोई बनाना और शरीर भगवान के स्परशके योग्य हो जाए इसलिए मस्तक पर उपुन धारन करना, तुलसी धारन करना, भगवन नाम अध्वा भगवत बुद्रा धारन करना, अगन्यास करना, गुरु मंत्र का जब करना, इस्तो तरपाठा दी करना, इससे भगवत सेवा की युग्यता प्राप्त हो. तो उसके जो नित्य नेमितिक कर्म है वो देह की आवश्यक सास्त्रिय सुध्धी हो जाए और वो सुध्धी किसलिए आवश्यक है वो सुध्धी भगवत सेवा के लिए आवश्यक है तो उसका प्रयोजन जो है भगवान की सेवा हो गया भगवान की सेवा उसका प्रयोजन हो गया इसलिए वह सेवा की सामग्री बन गया वह भगवत सेवा की सामग्री बन गया इसलिए वैश्णव धर्म इतना सुक्ष्म है इतना सुक्ष्म है कि इसकी सुक्ष्मता भीतर से यदि समझ में आ जाए तो क्या कहें हम मलमूत्र त्याग की क्रिया शेन की क्रिया भोजन की क्रिया भी भगवान की उपासना की सामगरी बन जाती भगवान की उपासना की परिधी में आ जाती किसलिए सो रहे हो सुबेरे जल्दी श्रिना जी की मंगला करनी है भगवान के निमित तो सोना है और भगवान के निमित तो जगना है